सफलता जे रुख विच तोड़ा सार्यान दा बहुत-बहुत स्वागता है दोस्तो आज दा दिन 17 दिसंबर 2021 ता आज दे सेशन दे विच आपा डिसकस करन जा रहे हैं 17 दिसंबर 2021 दे the most important current affair जडे की सढ़े paper point of view तो काफी important रहन वाले ने जिवे किसा नूँ पता है PPSC ने cooperative inspector दिया 300 वी वकेंसियान नो लेके notification जारी किता हुए है ते पंजाब government गया होर वी आन वाली है वकेंसिया ते चाल रही है वकेंसियान ली एक class इस session बहुत ही important रहन वाला है ता स्तारा दिसंबर दा आजदा दिन करन्ट FAS नू स्टार्ट करन तो पहला जस्ट इनक दसदा की हाले तक अगर तुसी साढ़े YouTube चैनल नू सब्सक्राइब नहीं किता ता YouTube चैनल नू सब्सक्राइब कर लो ते सब्सक्राइब नहीं पुलना ताकि अनू अपडेट मेल दे रहेंड इस तो इलावा तेड़ी classes पीडिएफ हों दी है session पीडिएफ है उत अनू मिलू की सदे टेलीग्राम चैनल देवेच जिस्दा लिंक नीच दिस्क्रिप्शन देवेच दिता हुए है हां जी now let's move towards the session हां जी are you guys ready क्या मेरी अवाज वगरा सब कुछ क्लियर है तो अनू फड़ा वर जल्दी जल्दी दस दो की मेरी अवाज क्लियर है ठीक है तो आपा session read what's move on करने है की सब कुछ क्लियर है all okay जोश okay चलो जी let's start with the first news the data protection bill has provisions for the right to be forgotten center till the high court देखो जी high court देविच एक petition file हुई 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 इस petition देविच की क्या गया सिगा कि basically दो बंदे सिगे दो बंदे ने joint petition file किती कि उनना दे related काफी सारा data है मतलब misguiding data उनना दे related online data मतलब google दे उत्य होनना दे related बहुत सारा data पे है देड़ा कि लोगा दो misguide कर रहे हैं उनना दे बारे मतलब गलत data पे हुई है तो दो बंदे ने mail के high court देविच petition file करती तो हुन high court नू जवाब दे रही है center government center government नो जवाब देना पहेगा क्योंकि 2019 दे वेच center government ने बढ़ाया सीगा data protection bill data protection bill जड़ी सड़ी सड़ी बारे information होंदी है और यडी public होई होंदी है जिवेकी facebook instagram ठीक है जड़ा social media होंदा है ठीक है उनना तो ड़ेटा चक चक के सड़ा data है गया ओनलाइन insights ते publish किता है जबना data चोरी होंदा है leak होंदा है तो उसनों लेके protection bill सरकार 2019 सरकार ने फ्रेम किता सीगा बठाले तक पार्लेमेंट देवेचो पास नहीं हो सक्या देखो सड़ा constitution सानू 6 fundamental rights define करता है सड़ा सविधान जड़ा है का सानू 6 fundamental rights define करता है उनना विच्छो एक fundamental right है right to privacy ठीक है right to privacy and right to privacy दे नाल नाल एथे सरकार कह रही है कि right to privacy दे अंडर असी एक और चीज़ लेके आना जा रहे है जेड़ा की right है परसंदा एक नवी चीज data protection bill दे वच अप्रोच किते गई है data protection bill जो तो लेके आ जा रहे है that is right to be forgotten right to be forgotten ठीक है जी कि कोई person जड़ा है अगर ओदे बारे misguiding data जड़ा हैगा online sites ते publish किता गया है लोग कानू misguide करन वास्ते तो उस data नूँ डिलीट किता जा सकता है ठीक है उस data दे लई अप्रोच करना उस नूँ डिलीट करवान दे लई एक बिल ठीक है एक basically एक new thing यह थे data protection बिल दे विच एड कितीगी data protection बिल दे विच एड कितीगी data protection बिल पार्लेमेंट दे ongoing session दे विच सड़ा पार्लेमेंट दा winter session ongoing है ठीक है तो नूँ सारे नूँ पता हुगा पार्लेमेंट दे तेन सेशन होंदेने पार्लेमेंट दे तेन सेशन होंदेने पार्लेमेंट जडी होंदी हो कदे भी नहीं बैठ जांदी उसे तेन सेशन होंदेने सब तो पहला आंदा budget session उस्तो बाद आंदा या इसदे विच डाटा प्रटेक्शन बिल नू लेके चर्चा हो रही है तर डाटा प्रटेक्शन बिल लाइखे आरे अगर किसे बंदे दा गलत डाटा गलत इंफर्मेशन किसे बंदे ने बारे इंटरनेट दे उत्ते पई होई है ता उसनों डिलीट किता जा सकता है that is our fundamental right part of right to be privacy right to privacy ठीक है yes अलिशा जी अपा मैं वो दी गल भी करांगे मैं एच दी गल भी करांगे ठीक है जी clear तो इथे साड़े कोल की गल हो रही है right to be forgotten दी गल आपा कार रहे है ठीक है जी ताकि इस data basically right to privacy है उसनों secure किता जा सके that is data protection bill किसे नों कोई doubt है तो CSD regarding पोच सकते हो क्योंकि basically काफी सारी judgments इस दो लेके पहला भी आ चुकी है ठीक है और इसा हाई court ते करनाट का हाई court ते हैं भी दो judgment आई हैं जिस दे विच right to forgotten इसे असेप्ट किता गया सीगा as a essential part of the right to privacy right to be forgotten right to be forgotten कि इना दा data delete किता जावे इसे court दे order सीगे ताप data protection दे बिल दे वेच इना लेके provisions एड किते जा रहे हैं clear जी चलो जी next चल देया next discuss कर देया next is the US imposes the sanctions against the China over abuse of UGERS ठीक है देखो जी basically UGERS की ने सब तो पहला था UGERS की ने ठीक है जी UGERS दे अगर मैं गल करा basically these are the Muslim community peoples एक type दे Muslim community peoples है डेडे की Turkish language बोल दे है ठीक है Turkish मतलब इना दी एक unique language होंदी है अपनी ही एक language बोल दे है डेडे की Turkish दा mixture होंदी है and they are basically from the Central Asia Central Asia दे कुछ पार्ट तो उठट के आके कई जगाते वसे हुए Turkey देवेच भी रेंदे है चाइना देवेच भी बहुत सारे UGERS पीपल है ने नों तननों देखनों मलते है चाइना देवेच चाइना देवेच पार्ट है गा नौर्थ वेस्ट देवेच लगबग अद्धी अबादी है ना वो उगर्स पीपल दी है वो उगर्स पीपल दी है हलाकी एक तरफ आपा देखने है कि पाकिस्तान वरगे साड़े पडोसी देश नों चाइना बहुत सपोर्ट करता है जैस देवेच पाकिस्तान की समझद है कि हमैं उगर्स पाकिस्तान की समझद है कि मुसलिम्स नो अगर अब्यूस करता है कि वह सची देविच पाकिस्तान नो सपूर्ट करता हुएगा चाइना सिरफ अपना मतलब देख रहा है ता जड़े यूगर्स पीपल से रहंदे ने ठीक है जी इनना था बहुत अच्छे लेवल ते वाइलेशन एथे किता जा रहा है अब्यूस किता जा रहा है ठीक है जी चाइना ओल्वेज मुसलिम्स नो टार्गेट करता रहा है ता इस नो देख दे होए यूएस ने यूएस से ने अगे आके चाइना देवापर कुछ सेक्शन लगाए ने ता कि जड़ा चाइना उगर्स पीपल देड़ा अब्यूस है यूएस ने अगेंस ने चाइना देख रहा है ता इक सिंपल जा कोश्चन एथे तो आनू तुसी की देख रहे हैं कि यूएस ने केडी कंट्री देवते सेक्शन लगाए है उगर्स पीपल दे अगेंस्ट वाइलेशन दे अब्यूस करन दे लई ठीक है क्योंकि चाइना व यूएस वरगा कंट्री अगया के सेंक्शन लगा रहे है ता इथे वीटो पावर्स भी इस्तेवाल हो सकती है ने बहुत सारी चीज़न यह थे तुसी देख साग देओ ठीक है ता यूएस ने यह सेंक्शन लगाए ने उगर्स पीपल दे वाइलेशन नू करके ठीक है जी ठीक है जी डाउट सेक लने है फड़ा-फर्स ठीक है जी सच जी पिय स्तेट ग्साम गज़्द होएगा नहीं अलग अज चैने अज आदमिट कार्ण रिलीज केते जांगे पिय स्तेट अपने स्टड़ी किती है तो उन्हाने डिफाइन किता है कि COVID-19 जड़ा तीसरा वेरियेट इथे चल रहा है पहले कापा डेल्टा इना बारे आपा अल्री पड़ेया होएगा ते बेसिकली अपा ओमिक्रम दी गल भी अपनी क्लासिस दे वेच अल्री बहुत बारी कार चुक है तीसरा वेरियेट है थे ओमिकरम चल रहा है गा इंडिया देवेच लगबग हले तक 73 कैसी हले तक रिपूर्ट किते है गए ठीक है जी asper the Hindu ठीक है दी हिंडू नियूजपपर जिया काड़ी इंडिया देवेच हले तक 73 कैसी डिफाइन किते है गए ने कल तमिल लाड़ु ते लंगणा देवेच काफी कैसी एथे देखनों मेले मतलब स्टार्ट हो गया होते ही ते ओमीक्रन दा वेरियाट हैगा जिवेकि आपा देखिया कि कोविड पहला आया का आपा देल्टा वेरियेट आया लंग्स नू बहुत इफेक्ट कार रहे सीगे इनिशली बेसिकली इन देड़ा एफेक्ट सीगा और लंग्स ते हो रहे सी इनसान दी बंदे दी इमिरिटी डाउन होंदी सीगी ते उस दे लंग्स नू इफेक्ट करता सीगा बट एथे होंग्कोंग ग्रूप दी स्टडी की कह दी है कि जड़ा ओमीक्रन दा वेरियाट इन जल्दी इफेक्ट नहीं कर रहे है लंग्स ते बहुत होली होली इफेक्ट अपना पांदा है गया यह यह थे स्टडी दे द्वारा दस्या गया अलाकि इंडियन गूपस ता एवी कह रहे है कि अगर तुसी दोनों डॉस वैक्सीन दी लगवाई होई है अगर तुसी द अगर अले एक निड़ महीनी दे विच हो सकत अए अगर एक निड़ महीने दे विच एच शंगी पकड अपनी पकड ले इस देखनों मिल सक दिये तीसरा वेरियन चाड़ा कोविडवड़ द धो वीरियन अपने पर चुक है ठीक है जी वीटो शक्ती की हुनदी है बच्चे कल पी एस टेड़ दा पेपर पोस्ट पॉन हो गया ठीक है do you have any official information ठीक है official notification है कोछ राहूल जी ठीक है क्योंकि हाले तक कोई official notification मैंनों देखनों नहीं मिला वीटो शक्ती क्यों दिया देखो United Nations करटी अगर कोई देश दुनिया देवेच नॉम्स दी वाइलेशन करदा है लोकाने human rights ना शूशन करदा है दुनिया देवेच टेररिज्म जनरेट करदा है तो नहीं कोई भी सेक्शन लिता जा सकता है एक इंडिविजल कंट्री तक सेंक्शन लगा सकती है यह नी कि पंजा मैंबर कथे होना जरूरी है ओके रहुल जी आवल चैक अफ्टर दा लेक्चर डोंट वरी ठीक है विल चैक अफ्टर दा लेक्चर इस रेली पोस्ट पॉन और नॉट ठीक है बिकोज हल्ले तक मैं इस दे बारे कुछ भी नहीं सुनिया या नहीं रीड किता कोई official document चलो जी नेक्स चाल देया नेक्स इस दा Philippines फिलिपिन्स देश देविच आया एक टाइफून ठीक है जी डाट टेस तालिफून राए ताइफून राए देखोजी तिम्पली चीज यहीं है एक ताइफुन आया thekendra नाम यह द था एक धूपञ out कीछ ज़िस धने all फिलिपिमस शुइन आखर ताइफून उठर्रम कम मचव कि दे ज़े ने मनिला के यह कि यह सिंपल कोशन पपर देश दे मुझा थे के केड़े देश देवेच आया एक कोशन काफी important हो जाना है ठीक है ए चीज तो अनू क्लियर होनी चाहिए है कि ताइफुन राय केड़े देश देश देवेच आया है ठीक है बहुत सारे एंदाने नाम दे पीपल देड़े इंडिया देवेच रह देने ता आपके वरी idea लगा यह पेड़ी दे ऑनडेया है णिया आया हुगा नहीं यह फिलिपन्स देवेच आया यह फिलिपन्स देश देश देवेच लिएगा, इसलाइ है इसलाईए कार्फ नाम आ प्रॉपर लीजाना प्रउपर इस चीज zakत सेक्षित न देखी कि एक वरीपिर देश देश पर देविच न एकानमी नो लेके भी कोश्चन आने ने ठीक है सड़े पेपर देविच एकानमी किश्यू भी पुछे जाने ने तर दिस इस दा एकानमी किश्यू की एगा एफडियाई की हुँदी सब्सक्राइब पहले फॉरण डारक्ट इन्वेस्टमेंट किसी विदेशी कंपनी दा देश देविच आके पैसा लगाना यारी की पारत देविच किसी विदेशी कंपनी दा को यूएस चाइना फिलिपिन्स मयनमार ठीक है थाइलेट किसे भी बाहर को अजाओ देशनी कंपनी दा आके इंडिया देविच पैसा लगाना तो आपका कवांगे इंडिया देविच एफडिया आई है एफडिया मतलब फोरं डिर्क्ट इन्वेस्टमेंट होई है और एफडिया यह लिमेट्स ने दिफरेंट डिफरेंट सेक्टर से थीक है एकमर्स बोल देया ओनलाइन बिजनस ठीक है इस दे विच गवर्मेंट ने 100% अपना पैसा लगा सकती है अगर इकमर्स दे विच मानला मैं एफडिए 74 परसेंट हुदी ठीक है या फिर मैं कहदा किये थे 49 परसेंट हुदी कुछ भी कह सकते अगर 74 परसेंट है ता विदेशी कमपनी फॉरन कमपनी जो दो इंडिया रे विच बिजनस करना आई ता ओ इंकमर्स दे विच सिर्फ 74 परसेंट पैसा ही लगा सकती है बट एक कमपनी दी टोटल आफ इंडिया होए बट ओ फॉरन कमपनी सिर्फ 74 परसेंट पैसा ही लगा सकती है ठीक है दी बट इकमर्स दे विच अटा टाइम 100 परसेंट अलाउड है नहीं जस्ट एग्जांपल दे रहा सीगा क्लियर जी ता एफडियाई नू लेके एथे एक न्यूस आंदी है यूब 2021 भाई ठीक है 2021 जिड़ा की कती मार्च 2022 भाई नू खतम होगा इस साल देविच जड़ी एफडियाई है और डिकलाइन हो सकती है वी परसेंट तक अगर मैं कमा फाइनेशल येर 21 फाइनेशल येर 20 ठीक है यानि कि 2021 जन्नी एफडियाई या 2019 वी देविच जन्नी एफडिया या ही उस नड़ोवी परसेंट काट सकती है इस साल अफडिया इनानी की विदेशी कंपनिया इंडिया दे विच क्राइसल लगा रियं है या फिर इंडियान अगरी विदेशी कंपनियें नू इना जधा अट्रेक्ट नहीं करांगे इस अड़ा एक परपस सड़ा एक अजंडा चलदा आ रहे है ठीक है इंडियान गवर्मेंट ने बहुत सारी चीज़ा दे विच अनौंस किता है कि इंडिया एना सेक्टर से विच एक हब बनेगा एक मैनुफेक्शनिंग हब बनना चारे है उस्तों बात सिरकार ने प इससे लिए करके UBS एक रिपोर्ट आ दी है रिपोर्ट की कहन दी है FDI इंडिया दे विच डेकलाइन हो सकती है दोजार वी नालो दोजार इकलाइन हो सकती है ठीक है इस इस जस्त अं एस्टीमेशन रिपोर्ट ठीक है बट क्योंकि इनले एक्जाम देवे चनानों लेके को के किसे नो कुछ भी है कुछ समझ देवेच नहीं आ रहा है कि पता नहीं लग रहा है कि किद्दा की नूज आ रही है ता चैट ऊड़क्स तो आ डेकोल आ कमेंट सेक्षन तो आडेकोल है तुसी कोई भी कोष्चिन अपना पुट कार सब दे ंव, I will clarify all your doubts clear चलो जी अग्य चलांगे next देखांगे next the partisans act won't be allowed election commission to Punjab bureaucracy होने पंजाब दी news आ गई ए पंजाब दी news आ गई लेको पंजाब दी news आई है बट पंजाब देविच होड की ने election पंजाब देविच की ने सिट्टा की नहीं है ठीक है अगर आपा इस चीज दी काल करिए थे पंजाब देविच 117 सिट्टा ने जित्थे की election होना है 2002 देविच election केस तरीक नू होनगे code of conduct केस तरीक नू लगूगा हले डिफाइन नहीं किता गया ठीक है ताहले rumors ने जिनने भी ने rumors नहीं नहीं करी दा हले तक कोई भी date डिफाइन नहीं किती गी बाइदा government of Punjab बाइदा election commission of India देखो इंडिया ने वेच किसे भी states देवेच या इंडिया देवेच प्रेजिडेंट प्राम मिनिस्टर और कोई भी election होन देने वो elections देउं conduct करवान दा काम करदा election commission of India सब तो पहले दापा इस body दे बारे जानागे कि इना elections नो conduct करवान दा देडी body काम करदी है उस दा नाम है कि election commission of इंडिया ठीक है election commission of इंडिया इलेक्शन कमिशन आफ इंडिया दे अगर मैं गल करना ठीक है यह body बनी सी गी 25th of January 1950 नो ओँ बाडी मनाईी सी की election commission of इंडिया इस दा काम में इंडिया देविच elections नो conduct करवाना ठीक है इस देविच एक चीफ election commissioner होन देने एक चीफ election commissioner होन देने त्रे दो election commissioner होन देने इंडिया दे प्रेज़ेट चीफ एलक्शन कमिश्चनर ने एना दना हैगा शुषी इल चंडर यू कन सी है इस इस शुषी इल चंसर ने तो इलक्शन कमिश्चनर रहए गैने दो election commissioner है गे ने, एक कदा नाम हैगा रजीव कुमार, दूजिदा ना हैगा अनूप चंदर पांडे ठीक है जी, अनूप चंदर पांडे हाँ जी एक question एथे मैं raise करूँगा एक question मैं एथे पुछूँगा की कोई मेनू दा सकता है election commission of India केड़े article तेहत बना है कैसी का the article regarding the election commission of India and even ठीक है जी देख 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 सब तो पहला code answer कर दा है, मेरा है question आया तो रुफटाफट which article defines the election commission of India or election commission of India was established under the which article of Indian constitution very good, very good this is article 324 324 which defines the making of the election commission of India एक होर चीज जसा कि जदो मैं एते 25 जनवरी दी गाल किती कि 25 जनवरी उनीसो पना है कैसी का तब 25 जनवरी नू और्गनाइज भी किता जानदा है National Voters Day मत दाता दिवस National Voters Day अला कि 25 जनवरी नू National Tourism Day भी अबसर्व किता जानदा है ता हूं बैक टून नीज आने हा एट नीज सानु की कहने हिए एट नीज सानु कहने हिए कि पंजाब देवेच इलेक्शन होण वाले ने एस नून लेके Election Commission ने अपनी कमर कस लिय ए Election Commission की कहना है कि पंजाब देवेच बहुत सारी ना Partiality चल रही है कोई वी ऑफिसर किसे लेवल ते पार्शेलिटी नहीं करेगा अगर फड़े आ गया पार्शेलिटी करदा हो या किसे भी तरह दी इन्फरमेशन मिल दी है तासी सक्त कारवाई करांगे जड़ी भी बढ़नी कारवाई है उस ऑफिसर ते किती जाएगी इलेक्शन कमीशन ने ओफिसर्स नूट प्रॉपर्ली एक अधेश दिता है कि जिनने वी अथे फंडिंग हो नहीं है जिनना वी खर्चा इलेक्शन थे होने ने एक्सपैंसेज होने ने उन्हादी पूरी रिपोर्ट बना के दो अपने अपने जोन दी एड़ उस तो इलावा पॉलेटिकल पार्टीज नूँ एक अधेश दिता है इलक्शन कमीशन ने कि जेड़े जेड़े तोड़े कैंडिनेट्स एदा दे होनगे जेड़े की तोड़े पार्टीज मेंबर ने पार्टी कैंडिनेट्स ने अगर उन्हादे खिलाब कोई केसीज रिजिस्टर ने करो उन्हारा डटा भी डिफाइन किता जावे एलक्शन कमीशन दा ओर्डर हैगा टूदा पंजाब पार्टीज पंजाब पॉलेटिकल पार्टीज एंड पंजाब ब्यूरोक्रेसी यह थे डटा दे रिता गया उस्तों बाद अगर आपा नौर्मली गल करिये थे पंजाब दे डटा दी जो किया थे डिफाइन किता है किन्नी वोट्रस ने पंजाब चैनला ने वोट पानी है जडिक्स आगें यह था टोटल फूर् मोटर से डिफाइनyi किता है तो करोड़ 11,031,683 जिदे मैल किन्य ने बंदे किन्य ने 11,08,003 फीमल किन्य ने 12,396 अदर्शचो पचास सी ठीक है जी उस तो बाद गल करिए एना दे विच्छो 18-19 साल दी गुरूप दे वोटर किन्य ने 1,32,608 यह त डिफाइन किता गया है चोवी 1699 इत्थे पॉलिंग स्टेशन है जिस दे विचो 377 अरबन देविच ने 16920 रूरल देविच ने इस पॉलिंग स्टेशन दा डेटा पढ़न दी लोड नहीं है ताही मार्च तक और पंजाब दे वेच गोवर्मेंट है घी यानि कि तेन मिनने हैं ले होड़ सरकार पाई है ताह डोड़ वरी सरकार चंगा ही करूगी ठीक है नी ताह दिस इस इलेक्षन कमिशन ओफ इंडिया कोई डाउट ता नहीं है चलिया आगे नहीं नहीं Certificate कोई नहीं मिल था है वोट पान था ठीक है यह तुसी फर्स टाइम वोट पाना है तुसी आपने और ली कारण लो सकते हो कि आये जस्ट वोट इट पूर फॉर्स टाइम ठीक है एक तौड़ी आपी ना सो सकते है अंदर तौडी इंटर्नल है ना सो सकते है जिसदे थू तुसी वोट पाऊगे जड़ा की मस्ट वोट पान लई ठीक है की तुसी वोट पान लई अलीजी वलो चलो अगे चलांगे next the government hikes the tax on the luxury buses this is not the central government this is the Punjab government ठीक है this is Punjab government पंजाब गॉर्मेंट ने luxury buses यानि की Mercedes, Volvo's ठीक है इरडियां buses चल दियाने वड़ियां वड़ियां एसी buses चल दियाने एना दे उते टेक्स लेंदिये सरकार पंजाब सरकार उसनों increase कर देता है as per the motor vehicle motor vehicle act थीक है motor vehicle act देवेच कुछ changes कर देवेच टेक्स नों 100 km चल लेगी एक बस एक लग्जरी बस रेड़ी है कि 100 km चल दी है ता 100 km चलनते उन्हों एक देंदा पांजरपे 60 पैसे नहीं multiply कर दो इना टेक्स उन्हों देना पेंदा गवर्मेंट नो ठीक है जी यानि कि 560 पे हो गया I think उन्हों टेक्स देना पेंदा ठीक है 100 km चलनते एक देन दा बट हुन इस टेक्स नों increase कर देता गया इस नों आ तेन गवर्मार्मेट दा रिवर्मियू रबाता और किलोमेटर पर नीचवर्मेच को सिरफ केड़ियां बस वाध कीरिंश इस्ते नहीं कीता गया तो उन्हों एक इंफॉर्मेशन अगर मैं दसनी चावात है थे दस सक्दा कि पंजाब दे विच लिडिया पी आटी सी दिया बसा चल दिया ने या फिर नॉर्मल नौन एसी बसिस चल दिया ने होन तक होन तक इना बसिस दे उत्ते जादा टेक्स लगदा सीगा आज कंपारेटिव टू दीज काइंड आफ लग्जरी बसेज ठीक है जी एना थे उत्ते काट टेक्स लगदा सीगा दुजी नौन एसी बसिस दे जादा टेक्स लगएगा ठीक है एंड मैं नहीं कह रहा है कि ये मूव गलत है ठीक है जी बेसिकली वोलवो चार्जिस ठीक है देखो वोलवो कंपनीज वाले या वोलवो वाले मर्स्टरीज बेंच वाले इना थे ओपरेटरस ने चाहे और भी ट्रांस्पोर्ट है जुजार ट्रांस्पोर्ट है या कोई भी ट्रांस्पोर्ट है दे गाईज आर अर्निंग टू एस्टीमेशन लगा के देखोगे ता यह बहुत जादा एक दिन दी बेसिक लिए ना रेविन्यू जनरेशन बहुत जादा एगा मन्या 22 बहुत महेंगी आँ दिया ने बट इना रेविन्यू जनरेशन भी काटन नहीं हैगा बस इस तो ठीक है ता अगर वो तो अड़े तो ए अर्लिंग अर्निंग टू मच मनी ओ अलड़ी बहुत पैसा एथे कमा रेने ठीक है जी ओ ता देखो पॉलिटिक्स ता है ही यह देखो जो बादल सरकार आएगी हो एनना ता स्ठप करेगी जो ए बेठे ने होना ता बिसने स्ठप करेंगी ठीक है बट मेन चीज इस कि ए ता ठीक है जी क्लियर कोई दाउट नेक्स्ट दा जामिया मिलिया इसलामिया यूनिवर्स्थी ठीक है जी देखो जी जामिया मिलिया इसलामिया यूनिवर्स्थी ता नूं पढ़ता हुगा इस यूनिवर्स्थी दे बारे होन मैं अगर इस दी गल करा ठीक है जामिया मिलिया अगर मैं गाल करा था एनू National Assessment and Accreditation Council दे द्वारा A++ ranking देती गई ठीक है जी देखो इस University दे उत्ते बहुत सारा इस University students दे उते चाल रहा सिगा ते students दे इन भी protest कर रहे सिगे ठीक है जी ठीक है बहुत सारे students दे प्रोटेस्ट कर रहे सिगे बट उनो प्रोटेस्ट सारा खतम हो गया एथे students दो clean chat मिल चुकी है ठीक है जिड़ा भी staff है गया दे आर back to work सब कुछ back to work हो चुक है ते इस University दी ranking जड़ी हैगी है इंक्रीस कर देती है तो अनो पता होगा कि पिछले साल जदो citizenship amendment act आया सिगा ठीक है सरकार ने इस दी गाल किती ता उस time तो लेके ही इना universities देविच JREO हो गया जामिया मिलिया हो गया इना universities देविच काफी protest चाल रहा सिगा ता जामिया मिलिया इन युनिवस्टी देड़ेड़ा प्रोटेस्ट है खतम हो दा है में चीज तो नो यह थे पता होनी चाहिए इस दी ranking A++ ranking ठीक है केड़ी university है और NAAC दी फुल फॉर्म तो नो पता होना जरूरी है दा इस दा national assessment and the accreditation council ए government of India दा basically ministry of education दे विच वर्क करदा है एक institution दी framework दा एक data analytics provider है clear कोई doubt किसे नो है चलो जी clear next सिधार्थ चथवपाध्या सिधार्थ चपाध्या यह बने ने पंजाब दे नवे dgp गई म मद्जाब दे जवक्ता पहला पंजाव दे डीज़ीप nanti फ्याइफ साह, सब, IPS सो होता, that is, Iqbal Preet Singh सो होता साब, यह नियु सिधार्थ मतर, सिधार्थ πα्याप छटो पाद्या सामनू charged दे दे देता गया पंजाब दे DGP मतर इस देदा गया यह आट कहल्ग गया यह nवा चार्ज दे देगी तागया in सारे नू पता है गा है कि पंजाब इंडिया ने विच जड़ी ओरता दिली व्यादी उमर सीगी होने तक ओ सीगी 18 साल ठीक है ओ सीगी 18 साल जेस दी अगर मैं गल करां ठीक है इस दा गवर्मेंट आफ इंडिया दा चाइड्ड मैरीज प्रोटेक्शन एक्ट जड़ा सीगा 2006 जड़ा लौ सीगा इस जुन्हों आपा कैने है सरकार बाल विवा रोक कानून 2006 की जड़ा बाल विवा नहीं होना चाहिए और उस तो इलावा व्या एक्ट ते हिंदू मैरीज ठीक है special marriage act and the hindu marriage act of 1955 ए दो कानून जड़े हैंगे सी ए थे marriage the age नू लेके work कर दे सीगे ठीक है it is the special marriage act and the hindu marriage act and the second act is the protection ठीक है of बाल विवा रोक कानून ज़नू आपा कैने है ता इना दो कानून आंदे विच होन अमेंडमेंट किती जाएगी क्यूंकि हाले cabinet में approval देता है हल बिल पास होएगा हले बिल पास होएगा हले सरफ cabinet approval होया ता cabinet ने approval देता है कि हुण लेको फोन तक इंडिया दे विच women दे ले 18 साल व्यादी उमर है legal age ते males दे ले 21 साल है ठीक है पेदपाफ सीगा बट हुन इसनों खतम कर दे होए 21 साल बंड दी ही 21 साल कुडियां दी दोना धी बराबर एज इतनी निर्धारित का दे यजह जह दे 50 साल पहला तो खता-इंडिया कर सकते एक सिंपम्पल सी दीडी गालेफे निकल के आं दिया कि 20 साल पहला किसे मुंडे या किसे कुडिय तिन देटा आया कि तो जून दो हजार वी दे विच ना इंडियन गवर्मेंट ने एक कमेटी बनाई सी की डाट इस अंडर दा कमांड आफ दा जया जेटली जया जेटली दी कमांड दे विच एक कमेटी बनाई सी की एक टास्क फोर्स बनाई सी की जडी की वर्क कर दी की इंडिया दे विच वूमें क्यों नहीं हो पांदे ठीक है बहुत सारी है चीज़ा है थे सामने आ रही हैं सीगिया तो उसदली एक टास्क फोर्स इंक्लूड किती के सीगी जिस टास्क पोर्स ने दिसंबर दोजार वी दे विच अपनी इड़ी अनॉंस्मेंट एथे किती अपनी इड़ी रिपोर्ट है मैं गल करा 5 मार्च दे वेची मोधी सरकार ने अनॉंस कर दिता सीगा कि असी इड़ा एक बिल लेके आवांगे फीमेल्स दे प्रोटेक्शन नूं देख दे हुए असी ओरता नीड़ी व्यादी उमर हेगी है उसनूं इंक्रीज करांगे 18 साल तो कुछ इंक्रीज करांगे अनॉंस दिगा बाई था मोधी गवर्मेंट अनुंद बिला यह जस्ट कैबिनेट दा अप्रूवल इसनूं दित्था गया है ठीक है जी clear होया कोई doubt है कोई doubt किसे नूँ अगर है था कोई doubt किसे नूँ अगर है तो तुसी यह थे पुछ सक देओ ठीक है जी कोई भी doubt अगर किसे नूँ भी है let me check the doubt political बस इस फिर increase हो जाएगा है कित्थी उनिवर्स्टी जामिया मिलिया इस्लामिया उनिवर्स्टी दिल्ली दे वेच्छे है ठीक है नहीं दिल्ली दे वेच्छे गी है account clerks चलो जी अगे चल देया बचे nobody can predict the exam ठीक है nobody can predict the exam and असी एक भी fees charge नहीं कित्ती सी गी एस exam दे लिए account clerks दे लिए because everyone is new to this exam ठीक है हर कोई इस exam दे लिए new सीगा क्योंकि इस तो पहले accounts के लगदा कोई भी data नहीं सीगा ठीक है that's why we don't charge a single penny regarding this exam ठीक है बिल्कुल totally free पड़ाया गया सीगा next the chief minister चन्नी चरंजी सिंग चन्नी देखो चन्नी साप गे काल लुद्याने लुद्याना ठीक है अंशी मंदर नुब और अलाट कार दितना कि असा मंदर नुए जगा देवाँ देवाँदे हैं जेसरी ओते बनूगा एक शूपर सपेशलिटी हस्पताल ठीक है एक बापले फेलब ऎस्पताल जिते की लोग ठाड देवेच लोग का दा ओन इलाज किता जावेगा March लेज लोग का दा इलाज किता जाएगा जिते जगा सरकार देगी इस दा announcement इथे कर देता है गहा है चरंजित सिंह चन्डी दे द्वारा ठीक है जी एक सूपर स्पेशलिटी हास्पिटल इस दी बेसिकली इन्योग्रेशन दे लई इस दी बनान दे वे लई इस दी कंसक्शन दे लई जड़ी जगा हैगी है लैंड जड़ी हैगी है ओ इथे कर देता गया है किन्नी जगा ग्यारा कनाल जगा ग्यारा कनाल जगा एथे गवर्मेंट देएगी इस दा announcement cm चनी दे द्वारों कर दिता गया है का दुर्गा माता मंदिर दे नाल एथे एक सूपर स्पेशलिटी हास्पिटल बनाया जाओगा ते पुलिस टेशन नो भी नव ट्रॉमा सेंटर न मतले एक अमर्जेंसी सेंटर एथे आनाउस किता जड़ा की health services नो इंप्रूफ कर दे लिए लो धना शेयर दे वेच health services नो इंप्रूफ कर दे लिए एक बहुत ही वधिया योगदान एथे चल रहे है कि एक hospital एक multi-specialty hospital एथे दुर्गा माता मंदिर दे बनाया जॉगा ये अनाउस किता गैया ठीका जी एथे अनाउस कर देठा गया ठीका जी टे बनाया जाओगा तो अनुद ता जाऊ जावए कि लुजयाना दे वेचि एक अमेद कर पवन भी बनाया गया चाई ज तकत्छ को स्कत्र एक पर खर्च किते गएने ते इस दे वॉक्स नू चलानास ते अंबेतकर पवंदे कामा नू चलानास ते यह ने बाइदा सीम चननी तो दीज आरदा पंजाब नीव्स अपा डिसकस कार रहे हैं ठीक है जी है अपा इधे डिसकस कारे हैं ठीक है उसतो बाद पंजाब सरकार ने अनॉश किता जिगा कि लोकाण नो सस्तेकार अप्लोड अलोट किते जाड़े तो उस चीज नूँ अग्यवद आंदे हो है पंजाब सरकार ने एथे अटल अपार्टमेंट्स अटल अपार्टमेंट्स दा अनौस्मेंट किता इस दा नी पत्थर पंजाब सरकार ने एथे अटल अपार्टमेंट्स दा नी पत्थर रख्या है जो तो भी अटल नाम आया तो मैं थे चले जाना अटल बहरी वाज़ पाई थे ते मोधी सरकार दी गालियाद आया है ठीक है अटल जीदेना आते थे तो आनो बहुत वधिया चीज में तो नो जस जाली MIG flat MIG flat मतला middle income group flat थोड़े छोटे हुन दे हो ना तो ठीक है 12 मजली अमारत बढ़ाई जाओगी कित्थे पक्खोवाल रोड ते शहीद करनायाल सिंग नगर इलाक्य देविच 12 फ्लोर दी एक building बनाई जाओगी जेस देविचे मकान बनाए जानगे तो लोग कानू दि कल लेडे इस चीज़ दा त्याण राख साग देविच चोवी दिसंबर क्लियर जी उस्तो बाद चंडीगड रोड दे उपर रविदास ऑडिटोरियम ठीक है इस्ट एंड कलब ठीक है स्पैशल पारक स्टेटिक कंपैक्टर वपारक ते परदशनी के इंदर ते होर प्रज चन्नी साब ने चन्ट चानि साब ने कई सारे प्रजक्ट्ग यारि के लुध्याना शहर देविच बहुत सारा प्रजक्ट एथे अनाउस्किते गएन बाए दा CM चन्नी लुधियाना शेहर देविच ठीक है लुधियाना तो पता हुगा पंजाब दा सब तो वड़ा district है पंजाब दा सब ज़्यादा लार्ज एरिया वाइस भी था है एरिया नालो नुदेना नाला वड़ा है ठीके जी मैंचेस्टर ओफ मैंचेस्टर ओफ पंजाब क्या जानदा है ठीके जी क्या जानदा है इसनुब क्लियर CM चन्डी CM चन्डी ठीक है जी उस तो बाद election commission दिया पहले भी गल किती सीगा था election commission ने पंजाब देविच election commission ने पंजाब देविच एक van चलाई है गिया एक हरी चन्डी van नो दे रहती है गिया एक voter जाग रुकता van यानि कि एक van चलेगी जडी की लोका नो promote करेगी अटक्ट करेगी की vote पाण अगर vote नहीं बनी है तो उसनों बढवान बट vote ज़रूर पाण आनवाले elections देविच ठीक है अगे लेके आनवास दे ते पंजाब दे चीफ चीफ election officer ने या फिर मैं कहना CEO ने पंजाब दे इलेक्शन दे इनना दर ना है का Dr. S. Karuna Raju इनना दर नाम त्यार रखियो ठीक है जी ता एहोजिया ती वेना एते पंजाब दे में चलाईयां मिया एहोजिया ती वेना ठीक है जी ता basically these are the current affairs of two days नानि की 17 December 2021 दे बहुत ही important current affairs नो आपा discuss किता है ठीक है कोई भी doubt होवे ता तुसी पोच सकते हो ठीक है जी पोच सकते हो हाँ वोट पांदी age भी बदल जा सकते है कुछ भी हो सकता देखो amendments constitutional constitution देवेच ना एक article है का that is article 32 that is regarding to the right to the constitutional remedies ठीक है constitutional remedies clear clear हो गया कोई doubt any kind of doubt if you have you can ask ठीक है जी तुसी किसे भी तरह दा कोई भी doubt अगर तौन है गया है तुसी एथे पोच सकते हो ठीक है जी एथे पोच सकते हो clear any doubt these are the current affairs ठीक है ता आज़े session नो आपा एथे समाप्त करांगे ठीक है ये बहुत ही important session सी गा कल फिर मिलांगे स्वेरे इससे टाइम ते any important current affairs दे नाल ठीक है बहुत important I will try to find more such news for you ठीक है अपा होर things नो करंदी कोशिश करांगे ठीक है yes Rajinder जी 61st constitutional amendment दे नाल already change किता सेगा बट बच्चे दा कोशन एए है कि एथे फिर change किता जा सकता है ठीक है कि अगर किसे बंदे नो जरूरत होवे ठीक है constitution दे किसे भी basically अगर article तो अगर basically issue होवे ता उसने लई ठीक है एथे की की चीजाने and mcqs mcqs will be discussed soon don't worry ठीक है ठीक है छलिए मिलांगे next class देवेच सडे अगले session देवेच and it's end for the day and for the session of today basically ppsc cooperative inspector देडा सड़ा course है ओ आज तो start हो रहे है अज उसनी first class शामनू 5 वजे होवेगी उस तो बात second class होएगी सामनू 6 वजे ठीक है आज दो क्लासा अज तो रूं कंडक्ट किते रहे हैं डेली दो classes न थाड़ा प्लान है गया ता description देवेच लिंक दितता होया description देवेच अल्रड़ी links गिवनने and इस class दा pdf थोड़ी देवेच सदे telegram चैनल ते शेर कर दितता जावेगा telegram देडा लिंक हैगा उनीचे description देवेच डिफाइन किता गया हैगा clear चलो जी हास भी लियाकर हास आंगे भी जरूर बेसिकली देखो इस दा पार्ट आफ दा स्टड़ी मोमेंट जदो कोई news आवेगी ओधो अपाँ जरूर एदानी discussion भी करांगे ठीक है clear चलो जी it's all for the day thank you so much पानवाद